हेलो दोस्तों, आपका हमारी इस वीडियो में स्वागत है। आज का video demand and supply trading के ऊपर बेस्ट है। हमने सप्लाई एंड डिमांड के ऊपर ऑलरेडी वीडियो बनाया है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस वीडियो में हम आपके जो भी बचे डाउट्स है सप्लाई और डिमांड्स को लेकर, वो हम क्लियर करने वाले हैं। इस वीडियो में हम इन टॉपिक्स को कवर करेंगे, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखें। First of all, what is supply and demand in trading? तो जैसा आपको पता है, सप्लाई एंड डिमांड का मतलब होता है aggressive buying and aggressive selling. हमें चीजों को एकदम सिंपल वे में समझना है। यहां इन कैंडल्स को देखिए, कंटीन्यूअस बिग रेड कैंडल जो हमें अग्रेसिव सेलिंग शो करता है। इसका मतलब यहां अग्रेसिव सेलिंग हुआ है, जिसके बेस पर हम एक सप्लाई जोन ड्रॉ कर सकते हैं। अब यहां देखिए, demand continuous big green candle, जिसे हम मोमेंटम कैंडल भी बोलते हैं, यहां एग्रेसिव बाइंग हुआ है। तो सिंपली डिमांड एंड सप्लाई के लिए हमें aggressive buying and aggressive selling चाहिए, एक अच्छा मोमेंटम चाहिए। ओके, अब देखिए, हमें ऐसा मोमेंटम नहीं चाहिए जहां छोटे कैंडल्स बन रहे हो। We need nice momentum candles like this. So in trading supply और डिमांड का मतलब होता है aggressive buying and aggressive selling. Next, why do I trade supply and demand? मतलब हमें क्यों सप्लाई एंड डिमांड पर ट्रेड करना चाहिए? देखिए, हर चीज के पीछे एक लॉजिक, एक माइंडसेट होता है। बिना उसे जाने उसके ऊपर काम करने में ना आपको मजा आएगा ना मुझे। तो यह बहुत सिंपल है। मैं as a retail trader prefer करूंगा। बिग प्लेयर्स के साथ ट्रेड में रहने का मतलब जिनके पास बहुत पैसा है वो जब मार्केट में रिएक्ट करें तो मैं भी उनके साथ रिएक्ट करूं। जब भी ऐसे अग्रेसिव कैंडल फॉर्म होते हैं, इसका मतलब यहां कोई बिग प्लेयर एंटर हुआ है, क्योंकि हम रिटेल ट्रेडर के पास इतना एग्रेसिव मूव लाने का पोटेंशियल नहीं है। So that the simple reason हम लोग क्यों डिमांड एंड सप्लाई को यूज करते हैं। अब समझते हैं कैसे हमें सप्लाई एंड डिमांड को चार्ट पर फाइंड करना है। देखिए, हमें मिनिमम तीन कैंडल चाहिए जिनका साइज अच्छा खासा हो। यहां देखिए, यहां हमारे पास तीन बिग साइज कैंडल है जो हमें बताते हैं यहां मोमेंटम है। तो बस हमें तीन मोमेंटम कैंडल चाहिए जहां कम समय में प्राइस अच्छा खासा मूवमेंट दिया हो। अब देखिए, तीन से ज्यादा कैंडल भी हो सकते हैं। जैसा कि आप यहां देख सकते हो, यहां हमारे पास वन टू थ्री फोर टोटल पांच कैंडल है, बट हमें मिनिमम तीन कैंडल चाहिए। अब टूल सेक्शन से हम रेक्टेंगल बॉक्स को सिलेक्ट करेंगे और जोन को ड्रॉ करेंगे। तो कुछ इस प्रकार हम जोन को फाइंड करते हैं। ड्रॉ कैसे करना है आगे इसी वीडियो में देखेंगे। उसके पहले एक और एग्जाम्पल देखते हैं। यहां देखिए, अगेन हमारे पास बिग साइज कंटीन्यूअस कैंडल्स है। तो बेसिकली हम प्राइस का वापस इस लेवल पर आने का वेट करेंगे और फिर ट्रेड लेंगे।
अब समझते हैं कैसे हमें सप्लाई एंड डिमांड को ड्रॉ करना है। तो इसके तीन तरीके हैं, लास्ट पीवट का यूज करके, टाइट कंसोलिडेशन का यूज करके और विक्स का यूज करके। आइए पहले देखते हैं यूजिंग लास्ट पीवट। तो बेसिकली जहां से मूव का स्टार्ट हुआ है, हमें उसके पहले जो अपोजिट कलर का कैंडल है उसके साइज का एक जोन क्रिएट करना है कुछ इस प्रकार। यहां हमें एग्रेसिव बाइंग देखने को मिला, इसलिए यह एक डिमांड जोन है। यहां प्राइस के वापस आने पर हम ट्रेड अपॉर्चुनिटी ढूंढ सकते हैं। नेक्स्ट, यह है सप्लाई जोन, जहां हमने लास्ट पीवट का यूज कर एक सप्लाई जोन ड्रॉ किया। अगला तरीका का देखते हैं यूजिंग कंसोलिडेशन। बेसिकली अगर एक अग्रेसिव मूव के पहले हमें एक टाइट कंसोलिडेशन मिलता है तो हम उस एंटायर कंसोलिडेशन के बेस पर एक जोन ड्रॉ कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल यहां देखिए, प्राइस में अग्रेसिव सेलिंग आने के पहले यहां प्राइस थोड़ा कंसोलिडेट करता है, तो हमने इस कंसोलिडेशन के बेस पर एक सप्लाई जोन ड्रॉ किया कुछ इस प्रकार। नेक्स्ट टाइम जब प्राइस यहां वापस आएगा तो हम यहां सेल कर सकते हैं। नेक्स्ट ये है डिमांड जोन का एग्जाम्पल, जहां हमने कंसोलिडेशन का यूज करके एक डिमांड जोन मार्क किया। तो अगला तरीका देखते हैं जिसमें हम कैंडल्स के विक का यूज करके जोन को क्रिएट करेंगे। सो यहां देखिए, यहां हमें एक फास्ट मोमेंटम देखने को मिलता है, यहां अग्रेसिव बाइंग हुई है। अब इसके पहले जो लॉन्ग वीक कैंडल है इसे देखिए, तो हम इसके पूरे बॉडी का यूज नहीं करेंगे, यहां हम सिर्फ इस कैंडल का वीक यूज करेंगे और एक डिमांड जोन ड्रॉ करेंगे कुछ इस प्रकार, और प्राइस का वापस इस लेवल पर आने का, का वेट करेंगे। तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा, अगर आप एक बिगनर हो तो आप ऐसे जोन को यूज ना करें। आप जोन को ड्रॉ करने के लिए पहले दो तरीके का यूज करें। आइए एक और तरीका देखते हैं। यहां देखिए, प्राइस वेव में मूव कर रहा है, तो इन वेव्स में अगर हमें कोई डिमांड जोन मिलता है कुछ इस प्रकार, तो हम प्राइस का वापस यहां आने का वेट करेंगे और फिर ट्रेड लेंगे। तो अब बात करते हैं कितने बार हम एक जोन को यूज कर सकते हैं। देखिए, चीजों को सिंपल रखते हैं। बेसिकली हम सब बिगिनर्स हैं, तो हमें एक जोन को बस एक बार यूज करना चाहिए, पर इसका मतलब ये नहीं ये दोबारा काम नहीं करेगा। बट अभी के लिए मैं आपको रिकमेंड करूंगा आप एक जोन का यूज एक बार करें। एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, क्या हमें कंफर्मेशन का यूज करना चाहिए या फिर प्राइस जब डिमांड या सप्लाई जोन में आए तो ऑर्डर प्लेस कर दे, हमें क्या करना चाहिए? तो इसका आंसर है, हम सब एक बिगनर है तो बिगिनर्स के लिए हमेशा कंफर्मेशन इंपॉर्टेंट होता है। लाइक आप जोन पे किसी कैंडलस्टिक पैटर्न का कंफर्मेशन ले सकते हो, लाइक बुलिश और बियरिश कैंडलस्टिक, या फिर कॉन्फ्रेंस के बेस पर ट्रेड ले सकते हो जिसमें हम कुछ इंडिकेटर्स का यूज कर सकते हैं like moving average. So hopefully guys आपको इस वीडियो से थोड़ी इंफॉर्मेशन मिली होगी। अगर आपको इस वीडियो में कोई भी डाउट है तो कमेंट में जरूर लिखे। हम मिलेंगे किसी नई वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए all the best. Stock market से रिलेटेड कंटेंट के लिए वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।